हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Akhilesh Study Centre में। तो साथियों, आज इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे क्लास टेंथ के मैथ के इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। और इस वीडियो में आप लोग को बताएंगे गुणनखंड विधि से द्विघात समीकरण का मूल ज्ञात करना, क्योंकि हम इससे पिछले वीडियो में आप लोग को सिखाए थे द्विघाती सूत्र से किस तरीके से मूल ज्ञात कर सकते हैं, उनके बारे में आप लोग को पिछले वीडियो में बताए थे। और आज मैं आप लोग को गुणनखंड विधि बताऊंगा और गुणनखंड विधि से किस तरीके से मूल ज्ञात कर सकते हैं। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। आपको जो है मैं किसी बिना झंझट का किसी भी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप जो है चुटकियों में जो है गुणनखंड विधि से इसका मूल ज्ञात कर पाएंगे। यदि वीडियो अगर आप लोग को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी जब भी कोई न्यू वीडियो होगी सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगी। तो आइए सबसे पहले हम एग्जाम में जो हमारा जो क्वेश्चन रहेगा वो किस प्रकार से रहेगा उसको हम लोग देखते हैं और इसको पहले समझते हैं। समझने के बाद फिर हम इनको सिस्टमेटिक तरीके से सॉल्व करेंगे। क्योंकि हमारे पास प्रश्न दिया गया है गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरण का मूल ज्ञात कीजिए, तो इसका हमें गुणनखंड विधि लागू करके जो है द्विघात समीकरण का मूल ज्ञात करना है। क्योंकि हम इससे पिछले वीडियो में भी मूल ज्ञात करने के लिए सिखाए थे, पर वो जो था वो द्विघाती सूत्र से हम मूल ज्ञात करने के लिए सिखाए थे। आज मैं आप लोग को गुणनखंड विधि से द्विघात समीकरण का मूल ज्ञात करना सिखाऊंगा। तो हम लोग द्विघात समीकरण का मूल ज्ञात करते हैं, तो द्विघात समीकरण का मूल हम लोग दो तरीके से ज्ञात कर सकते हैं, एक है गुणनखंड विधि और दूसरा है द्विघाती सूत्र। चूंकि मैं आप लोग को इस वीडियो में गुणनखंड विधि बताऊंगा, तो गुणनखंड विधि का सबसे पहला काम होता है कि अंतिम संख्या का गुना फर्स्ट संख्या में करना। अगर आगे कुछ भी नहीं हो तो हम वन मानते हैं, ठीक है। अंतिम संख्या का गुना फर्स्ट संख्या में करेंगे तो 10 को 1 से अगर गुना करते हैं तो इसका गुणनफल होता है 10। आप गुना कर देख सकते हैं करके, देखिए 10 गुना 1 करेंगे कितना होगा, 10 होगा। आप बताइए मैं 10 को क्या लिख सकता हूं, 10 को मैं लिख सकता हूं 2 गुना 5 और 10 गुना 1, ये हम लिख सकते हैं। अब कोई और दूसरा संख्या तो है नहीं जो हम लिख पाएंगे। अगर कोई बोलेगा कि सर 1 गुना 10, तो बात तो एक ही पड़ता है ना, 10 गुना 1 करेंगे तो 10, 1 गुना 10 कीजिए तो वही 10 होगा। तो मैं इनको लिख सकता हूं दो गुना पांच और दस गुना एक, यानी 10 के दो गुणनखंड हो सकते हैं। कौन कौन, एक दो गुना पांच और दस गुना एक, ठीक है। तो ये दोनों गुणनखंड में से हमें वही गुणनखंड लेना है जो हमें माइनस का तीन दे सके। तो हम इसको ट्राई करके देखते हैं, 10 में से एक घटाएंगे तो 9 आता है, चलिए अब इसको अगर हम जोड़ के देखते हैं तो ग्यारह आता है। क्या हमें माइनस का तीन दे पाया? तो उत्तर होगा बिल्कुल नहीं। तो मेरा ये संख्या क्या हो जाएगी? रिजेक्ट हो जाएगी। ये वाली संख्या हमारा क्या हो जाएगा? रिजेक्ट हो जाएगा। चलिए अब इसको हम ट्राई करके देख लेते हैं। दो और पांच को जोड़ते हैं तो सात आता है, पर चाहिए हमें कितना? माइनस का तीन। दो में से अगर पांच को घटा देते हैं तो माइनस का तीन मिला, तो हाँ मिल गया। तो इसका मतलब है कि हमारा जो संख्या सिलेक्ट होगा वो होगा दो गुना पांच। तो मैं इसी संख्या को सिलेक्ट करने वाला हूं। यहाँ पर इनको मैं दो टुकड़ों में बांट दूंगा, यानी दो दो में से हम पांच को माइनस कर देंगे तो ये दो टुकड़ों में बढ़ जाएगा। तो चलिए हम अंतिम संख्या और फर्स्ट संख्या को सेम टू सेम लिखेंगे, इनको हम दो टुकड़ों में बांट देते हैं। तो देखिए हम इनको दो टुकड़ों में किस तरीके से बांटेंगे। सबसे पहले एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स और माइनस में फाइव एक्स, फिर माइनस टेन है तो टेन इक्वल में जीरो है तो जीरो। अब इन दोनों में से एगो कॉमन लेना है, फिर इन दोनों में से एगो कॉमन लेना। कॉमन का मतलब हम आप लोग को कई वीडियो में बताए हैं, यदि आप कॉमन का मतलब नहीं जानते तो फिर से मैं यहाँ एक बार बता देता हूँ कि देखिए हमारे पास दो कमरे हैं, समझिएगा देसी तरीके से बता रहा हूँ। हमारे पास कितने कमरे हैं? दो कमरे हैं। ये एक नंबर कमरा हुआ, ये दो नंबर कमरा हुआ। अगर कोई व्यक्ति एक नंबर कमरे में प्रवेश करता है तो कहता है कि सर इस कमरे की चार दीवारें हैं। तो मैं बोलता हूँ बाबू कौन कौन है? तो बोलता है सर एक दीवार ये रहा, दूसरा दीवार, तीसरा दीवार और ये चौथा दीवार। फिर इस कमरे में घुस करके इस कमरे से निकल करके दूसरे कमरे में प्रवेश करता है तो फिर हम उसको पूछते हैं कि बाबू इस कमरे की कितनी दीवारें हैं? तो उन्होंने हमें कहा कि सर इस कमरे की भी चार दीवारें हैं। कौन कौन है? एक दीवार, दो दीवार, तीन दीवार और ये चार दीवार। फिर हमको बाद में बोलता है कि सर ये बीच वाला जो कमरा है ना दोनों कमरों में काम आती है, ये बीच वाला जो दीवार है वो दोनों कमरों में काम आती है। तो हमने बोला हाँ बिल्कुल सही है। और जो दोनों कमरों में जो दीवार काम आती है उस दीवार को हम उभयनिष्ठ बोलेंगे। क्या बोलेंगे? उभयनिष्ठ बोलेंगे। उम्मीद है कि आप लोग को उभयनिष्ठ का मतलब समझ में आ गया होगा। उभयनिष्ठ का मतलब होता है जो दोनों में भाग जाता हो। तो देखिए दोनों में क्या भाग जाता है, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पर भी एक्स है, तो एक्स तो जाहिर सी बात है कि कॉमन होगा ही। उसके बाद इसके पास दो एक्स था, एक एक्स आ गया बाहर तो एक एक्स बचा, प्लस में टू है तो टू एक्स एक्स कैंसिल, तो टू ही बचा ना। अब यहाँ पे माइनस का फाइव है तो माइनस का फाइव, यहाँ पर हम एक्स कॉमन नहीं ले सकते हैं। क्यों नहीं ले सकते हैं कि यहाँ यहाँ एक्स है, यहाँ पर एक्स नहीं है, तो हम एक्स कॉमन नहीं लेंगे। चूंकि हम पांच कॉमन ले सकते हैं। क्यों ले सकते हैं? क्योंकि पांच का भाग दस में जाता है, दोनों में भाग जा रहा है, इसीलिए हम पांच को कॉमन लेंगे। अब एक्स को रख देंगे, माइनस गुना माइनस क्या होगा? प्लस, या फिर ऐसे भी समझ लीजिए माइनस अगर यहाँ है तो इसका उल्टा चिन्ह क्या होगा? प्लस हो जाएगा। अब पांच का भाग हम दस में देंगे तो पांच दूना दस, इक्वल में जीरो है तो जीरो लिखना अत्यंत आवश्यक है। अब इन दोनों में से एगो आपको लेना है, x plus दो ये दोनों में से एक वन ले लेंगे, फिर x minus पांच रहेगा, x minus पांच इक्वल में जीरो है तो जीरो। अब देखिए इन दोनों को जो है हम जीरो के बराबर करेंगे, ठीक है, तो x plus दो इक्वल में जीरो या फिर x minus पांच इक्वल में जीरो, x को रखेंगे ये प्लस का है, जीरो का इस साइड आएगा तो माइनस का होगा, x को रखेंगे ये माइनस का है, जीरो का इस साइड आएगा तो प्लस का हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है हम समीकरण का दो मूल ज्ञात कर सकते हैं। तो आपको जो है समीकरण का मूल ज्ञात करने में अगर कहीं भी प्रॉब्लम होती है, कहीं भी कष्ट होती है, कहीं भी दिक्कत होती है, तो बिना सोचे समझे आप हमें कमेंट कीजिए, मैं उस पर वीडियो नहीं बनाऊंगा। तो आप समझ लेना कि सर की कमी है जो वीडियो नहीं बना पा रही है। आपको बिना सोचे एकदम आंख बंद करके कमेंट कर देना कि सर हमको समझ में नहीं आया, आपको पुनः इसका एक वीडियो अपलोड करना पड़ेगा। अगर मैं आपका रिक्वेस्ट को पूरा नहीं कर पाया तो इसका मतलब समझ लीजिए कि मैं पढ़ाने में असमर्थ हूं। तो आप कमेंट नहीं कीजिएगा, वो आपकी कमी है, पर मेरी कमी नहीं है। मेरा काम है ड्यूटी करना, पढ़ाना, तो मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, पर आप लोगों का काम है कमेंट करना, आप नहीं कीजिएगा कमेंट तो आपकी प्रॉब्लम होगी। तो चलिए इसी तरह से हम इसका सेकेंड प्रश्न को सोल्व करते हैं। सेकेंड प्रश्न में दिया गया है टू एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स माइनस में सिक्स इक्वल में जीरो। तो देखिए इसी तरह से हम इसको सोल्व करेंगे। हम क्या किए थे, सबसे पहला काम क्या था, अंतिम संख्या का गुना फर्स्ट संख्या में करते थे, अंतिम संख्या का गुना फर्स्ट संख्या में करते थे। तो देखिए मैं छह को अगर टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो हमारे पास क्या आएगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व आएगा। अब मैं ट्वेल्व को क्या लिख सकता हूं, तो सर सिक्स गुना टू लिख सकते हैं ना, हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं बाबू। बारह को हम चार गुना तीन लिख सकते हैं ना, हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं। फिर बारह को एक भी तो लिख सकते हैं सर, बारह गुना एक, हाँ हम बिल्कुल लिख सकते हैं। तो हमें चाहिए कितना, प्लस का वन चाहिए। तो प्लस का वन हम कैसे लाएंगे, तो देखिए प्लस का वन कौन दे सकता है, बारह में से एक को घटाएंगे तो एक ग्यारह देगा, प्लस का एक चाहिए, प्लस का एक तो आ नहीं रहा, तो मेरा संख्या क्या हो जाएगी, रिजेक्ट हो जाएगी। छह में से दो को घटाते हैं या फिर जोड़ते हैं, अगर घटाते हैं तो चार आता है, जोड़ते हैं तो प्लस का आठ आता है। चूंकि हमें चाहिए प्लस का वन, तो ये भी तो दे नहीं सकता है, तो इसको भी हम रिजेक्ट करेंगे। चूंकि अब हमारे पास एक ही ऑप्शन है, आप इसको ट्राई करके देखते हैं, ये निश्चय ही हमको देगी प्लस का वन। चार में से तीन को घटाएंगे तो प्लस का वन आ रहा ना, इसका मतलब इसको हम दो टुकड़ों में बांट देंगे, चार और तीन के रूप में हम दो टुकड़ों में बांटेंगे, बाकी इसको और इसको सेम टू सेम रखेंगे। ये सिंपल सा फंडा था, इनको हमने यहाँ पर डेमो के डेमो तरीके से समझे हैं, ठीक है। अब हम इसको सिस्टमेटिक तरीके से सरल करेंगे कि देखिए इसको किस तरीके से सरल करते हैं।
टू एक्स स्क्वायर को हम सेम टू सेम रखेंगे, प्लस का फोर एक्स में थ्री एक्स को माइनस कर देंगे तो प्लस का वन पुट गया, माइनस में सिक्स है तो माइनस में सिक्स इक्वल में ज़ीरो है तो ज़ीरो। अब देखिए इन दोनों में से एगो कॉमन लेना है, फिर इन दोनों में से एगो कॉमन लेना। कॉमन का मतलब अभी हम आप लोग को तुरंत बताए हैं, जो दोनों में उपस्थित हो उनको हम कॉमन बोलते हैं। तो देखिए इसमें भी एक्स है, इसमें भी एक्स है, एक्स तो ज़ाहिर सी बात है कॉमन होगा ही। इसमें टू है, इसमें भी टू का भाग जा रहा है तो टू तो कॉमन होगा ही, परंतु इसके पास दो एक्स था, एक एक्स बाहर आ गया, फिर भी एक्स एक्स बच गया, प्लस है तो प्लस, एक्स से एक्स कैंसिल, दो का भाग अगर चार में देते हैं तो कितना आता दो, माइनस का तीन है तो माइनस का तीन। एक्स कॉमन नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पे एक्स है, यहाँ पर एक्स नहीं है, तो एक्स हम कॉमन नहीं ले सकते हैं। अंदर में लिखेंगे, अंदर में होगा एक्स और यहाँ माइनस गुना माइनस करेंगे तो प्लस तीन का भाग देंगे छह में तो तीन दूना छह इक्वल में ज़ीरो है तो ज़ीरो। अब इन दोनों में से एगो लेना है, देखिए ये दोनों ब्रैकेट जो है ना, बीच वाला ब्रैकेट, ये दोनों मिलना चाहिए, मिलेगा तो इसका मतलब समझ लेना कि मेरा हिसाब सही है, अगर नहीं मिल रहा तो इसका मतलब समझ लीजिए कि हिसाब गलत जा रहा। तो x plus two दोनों में से एगो कॉमन ले लेंगे और two x minus three equal में ज़ीरो। आप फिर क्या करना है, इन दोनों को ज़ीरो के बराबर करेंगे, x plus two equal में ज़ीरो या two x minus three equal में ज़ीरो। एक्स को रखेंगे ज़ीरो के इस साइड आएगा तो माइनस का हो जाएगा, प्लस कराएगा तो माइनस का, माइनस कराएगा तो प्लस का। फिर हम टू एक्स को रखेंगे, ज़ीरो के इस साइड आएगा तो प्लस का हो जाएगा, फिर एक्स बराबर माइनस का टू, फिर एक्स को रखेंगे गुना वाली संख्या भाग में पहुँच जाती है तो ये भाग में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा समीकरण के मूल। इस तरीके से मैं आप लोग को दो क्वेश्चन सोल्व करके बताया हूं। यदि दोनों क्वेश्चन सोल्व करने के बावजूद भी आपको समझ में नहीं आती है तो आपको जो है एक छोटा सा कमेंट करना, प्यारा सा कमेंट करना है, जिससे मैं आपको अच्छी तरीके से समझा सकूं और मैं आपके लिए निछावर हो सकूं कि आपको वीडियो हमको किस प्रकार का बना का दे, बना करके देना है जिससे आपको समझ आए। तो कमेंट करने की बारी आपकी है, समझाने की बारी मेरी है। आप, आप सोच सकते हैं कि आपको किस प्रकार कमेंट करना और मैं किस प्रकार आप लोग को समझाऊंगा, किस प्रकार वीडियो बनाऊंगा जो आपको समझ में आए। समझ में नहीं आने का सबसे बड़ा मकसद यही होता है कि बच्चों की गलती नहीं होती है, समझ में नहीं आने का सीधा सीधा मतलब होता है टीचर की कमी। टीचर किस तरीके से बच्चे को समझाती है जो समझ में नहीं आता। तो आप लोग की गलती नहीं है बाबू, गलती मेरी है जो हम किस प्रकार समझाते हैं जो आप लोग को समझ में नहीं आती है। तो चलिए फिर हम इसी को यहीं पे समाप्त करते हैं, इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं। फिर मिलते हैं हम एक नई वीडियो के साथ और वो भी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you.